दोस्तों, आज हम आपके लिए फिर से एक अच्छी कहानी को लेके आए हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस कहानी को शुरू करते हैं। पर उससे पहले अगर आप वीडियो पर नए हो तो चैनल को वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर जरूर करें। तो चलिए कहानी को शुरू करते हैं। कहानी की शुरुआत में हम देखते हैं हाशिमा आइलैंड पर एक कोयले का खदान है जिस पर जापानियों का कब्जा है और यहाँ कोरियन मजदूरों से जानवरों की तरह काम करवाया जाता है। कोयले की खदान के अलावा इस आइलैंड को जापानी सोल्जर्स ने चारों तरफ से घेर रखा है, इसलिए आज तक कोई भी यहां से जिंदा बच के नहीं जा पाया है। यहां पर एक जापानी सुपरवाइजर एक छोटे बच्चे को छोटी सी जगह से भेजता है क्योंकि वहां किसी बड़े आदमी का जाना पॉसिबल नहीं था, लेकिन वहां किसी तकनीकी के कारण विस्फोट हो गया। इसी के चलते यह बच्चा मलबे के नीचे दबकर मारा जाता है। ये देखकर सभी बहुत दुखी होते हैं और बच्चे को उसके परिवार को दे दिया जाता है जो इसी खदान में काम करते हैं। फिर आगे हम देखते हैं यून हक चुल नाम के एक आदमी को जिसे कोरियन लोग अपना लीडर मानते हैं। यून के सामने तीन कोरियन लड़के बैठे हैं जिन्हें वह इस खदान से भगाने की प्लानिंग कर रहा है ताकि किसी को मदद के लिए बुला सके। तीनों लड़के यून की बात मानकर रात के अंधेरे में यहां से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक सोल्जर की नजर इन पर से एक लड़के पर पड़ जाती है और उसे वहीं पर शूट कर दिया जाता है। इधर ये दोनों लड़के समुंदर तक पहुंच चुके हैं, लेकिन तभी एक जहाज इन्हें भी पकड़ लेता है और ये दोनों भी मारे जाते हैं। आगे दिखाया जाता है सीधा कोरिया में, जहां हम एक मासूम बच्ची सोही और उसके पापा ली कैंग ओके को देखते हैं जो एक पार्टी में नाच गाना कर रहे थे। असल में ली एक बैंड चलाता है और सोही भी अपने पिता के साथ इसी बैंड में काम करती है। ली एक खुश मिजाज बंदा है जिसकी म्यूजिक को यहां सभी बहुत एंजॉय कर रहे हैं। असल में ये समय वर्ल्ड वॉर टू का है, इसलिए पार्टी में आए सभी लोग सेना में भर्ती होने के लिए जाने वाले हैं और यह उनके सम्मान में की गई पार्टी है। लेकिन ली यहां ज्यादा देर तक रुक नहीं पाता क्योंकि उसने सेक्शन चीफ की बीवी के साथ मस्ती की है और वह उसे पकड़ने के लिए आ रहा है। ली यहां से भागकर सीधा अपने दोस्त सुगियामा के पास पहुंचता है और कुछ ले देकर खुद भी सेना में जाने की जिद करता है क्योंकि उस उसका बचपन से ही सपना था कि वह भी देश के लिए दुश्मनों से लड़े। सुगियामा भी उसकी फीलिंग समझता है और उसे सेना में भेजने का इंतजाम करता है। अब आखिरकार अप्रैल 1945 का वो दिन भी आता है जब इस शिप को सभी लोगों को लेकर हाशिमा आइलैंड के लिए निकलना था। ली उसकी बेटी और पूरे बैंड ग्रुप के साथ सभी लोगों को इस शिप में ठूस ठूस कर भर दिया जाता है और थोड़ी देर के बाद यह शिप एक जगह पर रुकती है जहां ली सुगियामा का लेटर दिखाते हुए सोल्जर से कहता है कि मुझे तुम्हारे लीडर से मिलना है, लेकिन सोल्जर एक क्रीपी सी स्माइल देकर इन सबको ले जाने का ऑर्डर देता है। तभी ली की नजर जमीन पर पड़े सुगियामा के बहुत सारे लेटर्स पर पड़ती है और वह समझ जाता है कि उसके और इन सभी लोगों के साथ धोखा हुआ है, लेकिन वह कुछ नहीं कर पाता है और इन सभी को ट्रेन में भरकर हाशिमा आइलैंड के लिए भेज दिया जाता है। और पहुंचते ही जापानी सोल्जर्स इन सभी को बुरी तरह से पीटने लग जाते हैं और वहां पर हल्ला शुरू हो जाता है। यहां आदमी को अलग और महिलाओं बच्चियों को अलग कर दिया जाता है। साथ ही एक बोर्ड पर बिठाकर सभी बच्चों और महिलाओं को सबसे दूर ले जाया जाता है। इसके बाद इन सभी को एक जगह ले जाकर इनसे इनका सारा सामान ले लिया जाता है, जहां ली अपनी रोलेक्स खड़ी सुपरवाइजर को देकर अपनी बेटी से मिलवाने की विनती करता है। इतने में कंपनी का जूनियर ऑफिसर यमारा आ जाता है। यमारा ली की हरकत देकर उसे जापान का नेशनल सॉन्ग बजाने को कहता है, जिस पर ली अपने पूरे ग्रुप के साथ शुरू हो जाता है। इतने में कंपनी का मैनेजर शीमा जाकी भी यहां पहुंच जाता है और इन सभी का स्वागत करता है। शीमा जाकी कहता है कि अब से आप सभी हमारे लिए काम करने वाले हैं। इसके बाद सभी मजदूरों के कपड़े उतरवाकर उन्हें सैनिटाइज किया जाता है। साथ ही इन सभी का चेकअप किया जाता है कि कहीं किसी को कोई गंभीर बीमारी तो नहीं है। इसके बाद इनके हाथ में एक स्लिप थमाई जाती है, जिस पर इनके खाने पीने से लेकर रहने तक के तमाम खर्च लिखे हुए थे, जिनका खर्च अब यह कंपनी उठाने वाली है, लेकिन उसकी भरपाई इनकी पगार से की जाएगी और अगर किसी का महीने का खर्च ज्यादा हुआ तो उसकी भरपाई अगले महीने की सैलरी से की जाएगी। दूसरी तरफ महिलाओं को कंफर्ट जोन में रखा गया है, जहां वह जापानी सैनिकों को एंटरटेन करेंगे। यहीं हम दो महिलाओं को बात करते हुए सुनते हैं, जिनमें से एक कह रही थी, चाहे कुछ भी हो लेकिन यहां तुम प्रेग्नेंट मत होना, क्योंकि लास्ट टाइम इन्होंने एक महिला का पेट फाड़कर उसके बच्चे को निकालकर फेंक दिया था। आगे पगार से पैसे कटने के बाद भी मजदूरों को कीड़े मकड़ों वाला खाना दिया जा रहा है। अगले दिन इन सभी को माइन में मजदूरी के लिए भेज दिया जाता है। एक सुपरवाइजर एक बच्चे को मार रहा होता है। यह देखकर एक जापानी छोए, जो छोटा सा गैंगस्टर है, वह सुपरवाइजर से दो दो हाथ करने का डिसाइड करता है। तभी अमाला भी यहां आ जाता है और चोए सुपरवाइजर को हराने के बाद मजदूरों का लीडर बनने का ऑफर देता है और वो मान जाता है और चोए सुपरवाइजर को धूल चटा देता है और शर्त के मुताबिक मजदूरों का लीडर बन जाता है। हालांकि एक कोरियन यून कहता है कि ये एक जापानी है और हम कोरियंस को आपस में चाहता है, पर उसकी इस बात को कोई भी नहीं सुनता है। दूसरी तरफ शीमा जाकी अपने लोगों के साथ बैठकर खाना खा रहा है, जहां सोही भी होती है।
शीमाजाकी अपने एक सुपरवाइजर म्यूजिक बनाने को कहता है। ये सुनकर सोही कहती है कि यह मेरा सॉन्ग है और इसका म्यूजिक मेरे पापा ने दिया है, लेकिन शीमाजाकी उसकी बात समझ नहीं पाता और एक मॉल नाम की लड़की उसे सोही की बात को ट्रांसलेट करके बताती है। यह सुनकर शीमाजाकी बहुत खुश होता है और ली को उसे पूरे ग्रुप साथ शीमाजाकी के पास बुलाया जाता है, क्योंकि शीमाजाकी अब सोही और उसके ग्रुप से हर फंक्शन में सिंगिंग करवाने वाला था। दूसरी तरफ हम पार्क नाम के एजेंट को देखते हैं, जिसे कोरियन लिबरेशन कंपनी यून की फोटो देखकर उसे हाशिमा से वापस लाने का काम सौंपते हैं, क्योंकि यून ने कोरिया की आज़ादी के लिए बहुत कुछ किया था। हालांकि दो साल से वह जापानियों के कब्जे में है। पार्क यून को वापस लाने के लिए मान जाता है और हाशिमा आइलैंड पर मजदूर बनकर रहने लगता है। इधर शीमाजाकी एक पार्टी ऑर्गेनाइज करता है, जहां ली अपने बेटी और ग्रुप के साथ अपने म्यूजिक से सभी को एंटरटेन कर रहा है। इधर चोए बाकी मजदूरों के साथ कोयला निकाल रहा था कि तभी एक भयंकर ब्लास्ट होता है और कोयले से भरी ट्रॉली धड़ाम से नीचे गिरती है, जिसकी चपेट में आने से कई मजदूरों की जान चली जाती है और पूरी खदान में आग फैलने शुरू हो जाती है। वहीं जब शीमजाकी को इस ब्लास्ट की खबर मिलती है तो वह खदान को बंद करने का आदेश देता है, लेकिन तभी उसे पता चलता है कि यून भी इसी खदान में बंद है, इसलिए वह कैसे भी करके यून को बाहर निकालने के ऑर्डर देता है, क्योंकि अगर उसे कुछ हो गया तो कोरियंस हड़ताल कर देंगे, क्योंकि यून ही कोरियंस का एकमात्र लीडर है। लेकिन सोल्जर की सारी कोशिशें नाकामयाब रहती हैं, पर अंदर फंसे मजदूर एक डायनामाइट ब्लास्ट करके खदान से बाहर आ जाते हैं। अब यून घायल हालत में सभी कोरियन मजदूरों के सामने आता है, जिसे देखकर सभी खुशी से झूम उठते हैं। इन मजदूरों में पार्क भी शामिल था। अब वो मौका मिलते ही यून के पास पहुंचता है। पार्क कहता है कि मुझे कोरिया ने तुम्हें यहां से निकालने के लिए भेजा है, लेकिन मुझे कोरियन शिप मंगवाने के लिए टेलीग्राफ चाहिए। इस पर यून टेलीग्राफ का इंतजाम करने की कोशिश में जो जुट जाता है। वहीं पार्क, जिसे पता था कि यह काम ली कर सकता है, ली के पास आता है और ऑफिसर के कमरे की चाबी मांगता है क्योंकि उसके पास टेलीग्राफ है। ली जब इसका कारण पूछता है तो पार्क उसे सब कुछ सच-सच बता देता है और ली खुद को और सोही को भी यहां से ले जाने की शर्त पार्क के सामने रखता है। पार्क के मानते ही लीस ऑफिसर के कमरे की चाबी चुराकर नकली चाबी का इंतजाम करता है।
अब पार्क कमरे में आता है और कोरियन आर्मी से मदद मांगता है। यहाँ पार्क को कोरियन अकाउंट्स का रिकॉर्ड भी मिलता है, जिसे देखकर उसके होश उड़ जाते हैं। इसी बीच आइलैंड में दुश्मनों के बॉम्बर प्लेन गुजरने लगते हैं, जिन्हें देखकर सभी अपने बंकर्स और घरों में छुपकर लाइट्स ऑफ कर देते हैं। मौके का फायदा उठाकर पार्क यून को एक खुफिया जगह पर लेकर आता है, जो उसे कहता है कि मुझे सब पता चल गया है, यहाँ जितने भी कोरियन मजदूरों की मौत होती है या उनके साथ कोई हादसा होता है।
तो उनके मुआवजे का आधा तुम्हारा और आधा शीमा जाकी के अकाउंट में जाता है। यह सुनकर यून हैरान रह जाता है और खुद को बचाने के लिए झूठ कहता है कि उसे फंसाने की कोशिश की जा रही है। यहीं ली और सोही भी थे जिन्होंने इन दोनों की बातें सुन ली थी। इसी बीच हाशिमा पर एक जोरदार धमाका किया जाता है जिसमें शीमा मारा जाता है। वहीं जापानी अपने आप को बंकर्स में बंद कर कोरियंस को मारने के लिए छोड़ देते हैं। वहीं यून अपने आप को आग से बचाकर यहां से भागने लगता है, जिसे चू नाम का आदमी सहारा देता है, पर यून उसे भी मार देता है क्योंकि उसने भी वह अकाउंट लिया था। पर हर क्राइम की तरह इस क्राइम पर भी ली और सोही की नजर पड़ जाती है। अब यमाला को सीनियर ऑफिसर का फोन आता है जो कि उसे बताता है कि हिटलर मारा जा चुका है और अमेरिका ने हिरोशिमा बम बरसाए हैं, जिससे हिरोशिमा पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है। यमाला कहता है कि शीमा जाकी घायल है, जिस पर सीनियर ऑफिसर उसे मारकर यमाला को मैनेजर बनने को कहता है और यमाला शीमा की रही बची सांसें भी छीन लेता है। अगले दिन जापानियों का धरना प्रदर्शन चल रहा था, जिनकी मांग थी कोरियंस को यहां से दूर लेके जाना, क्योंकि एक कोरियन ने छोटी सी जापानी बच्ची के साथ जबरदस्ती कर उसे मार दिया था। हालांकि यह सच नहीं था, बल्कि असलियत में सुपरवाइजर ने बच्ची के साथ यह किया था और इल्जाम चोर पर लगा दिए थे, लेकिन बिना सच्चाई जाने चोए को गिरफ्त में ले लिया जाता है। वहीं यमाला यून को एक ऑफर देता है कि अगर तुम मजदूरों का आधा पैसा जो तुमने चुराया है वह मेरे नाम कर दो तो मैं तुम्हें यहां से बाहर भिजवा सकता हूं। साथ ही वो यून से कहता है कि अमेरिकन से कहना हम कोरियंस का अच्छे से ध्यान रखते हैं, बाकी यहाँ कोरियंस को खदान में बंद करके मारना मेरा काम है। यून भी इन सभी बातों को मान जाता है, लेकिन पार्क और सोही ने इनकी यह बातें सुन ली थी, इसलिए जब यून कोरियन मजदूरों को अच्छे खाने और ज्यादा मजदूरी का पाठ पढ़ाता है तो पार्क ने बताता है कि यह झूठ बोल रहा है और ली को वो अकाउंट रिकॉर्ड दिखाता है। साथ ही सोही चू के मर्डर की बात कहती है, इसलिए सभी यून के खिलाफ हो जाते हैं और पार्क यहीं इसको मार देता है। साथ ही चोए को भी आजाद करवा लिया जाता है। अब पार्क इनसे कहता है कि हम कोयले ले जाने वाले जहाज की मदद से यहां से भागेंगे, इसलिए इनमें से कुछ लोग हथियार, डायनामाइट्स वगैरह बनाते हैं ताकि जरूरत पड़ने पर अपनी जान बचा सके। इसके बाद ये जहाज पर कब्जा करते हैं और कोयला शिप में रखने वाली बेल्ट के जरिए शिप पर जाने लगते हैं, पर तभी यहाँ जापानी सैनिक आ जाते हैं जिन्हें ली भटकाता है और पार्क मार डालता है, लेकिन दो सैनिक और भी थे जिन्होंने इन सबको भागते हुए देखा था, इसलिए पार्क इन्हें भी मार डालता है। पर गोली की आवाज से पार्क को सब पता चल जाता है और वह सैनिकों को इनके पीछे लगा देता है। वहीं चोए कुछ साथियों के साथ इनसे लड़ने के लिए आता है, लेकिन उनकी रस्सी जिससे यह सब शिप पर चढ़ रहे थे वो टूट जाती है, इसलिए सभी एक साथ बेड पर चढ़ने लगते हैं, जिस वजह से आधे तो शिप पर पहुंच जाते हैं, लेकिन आधे पानी और आधे उसी आइलैंड पर फंस जाते हैं। देखते ही देखते जापानीज और कोरियस के बीच एक भयंकर युद्ध शुरू हो जाता है।
इधर ली बेल्ट उठाने की कोशिश करता है, लेकिन वह अकेला यह नहीं कर सकता था, इसलिए सोही और कुछ मजदूर उसकी मदद करने के लिए आते हैं। वहीं मेल को सुपरवाइजर की गोली लग जाती है और वह वहीं मर जाती है। यह देखकर चोए बौखला जाता है और सुपरवाइजर की गर्दन तोड़ देता है। चोए मेल के पास जा ही रहा था कि तभी उसे भी एक गोली लगती है, पर जैसे तैसे वह मेल के पास जाता है और दोनों मर जाते हैं। इधर यमारा ली को शूट करता है, लेकिन बदले में भी उसे शूट करता है, पर यमाला सोही को बंदी बनाता है। पर पार्क उसके सिर पर पत्थर मारता है और सोही बोतल वाला बम उस पर फोड़ देती है। इसी के साथ यमाला मारा जाता है और पार्क कहता है कि शीमा, यमाला और सभी सुपरवाइजर्स मारे जा चुके हैं, इसलिए युद्ध यहीं पे खत्म होता है और अब हम सब वापस जा रहे हैं। इसके बाद सभी शिप पर चढ़ते हैं और वापस जाने लगते हैं, लेकिन यहाँ ली की हालत बहुत खराब थी, इसलिए वह सोही की जिम्मेदारी पार्क को सौंप देता है और दुनिया से चला जाता है। सोही बहुत रोती है। इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म होती है। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।